How to convert inclusive class interval, that is non-continuous class interval, to exclusive type, that is continuous type. बेटा हमें इंक्लूसिव क्लास इंटरवल क्या होते हैं पहले ये देखते हैं हम। Like one to ten first class interval हो, इसमें सेकंड क्लास इंटरवल हमारा इलेवन टू नाइनटीन है suppose, third class interval twenty to twenty nine and so on, ऐसे बढ़ते जा रहे हैं। तो इसमें बेटा ये कंटिन्यूअस नहीं है क्लास इंटरवल। कंटिन्यूअस नहीं है क्या मतलब कि अगर आप फर्स्ट क्लास इंटरवल की अपर लिमिट देखो और सेकंड क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट देखो तो डिफरेंट है। इधर ये इसकी upper limit first class interval की टेन है और सेकंड क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट इलेवन है, तो यानी कि ये कंटिन्यूअस नहीं माने जाएँगे। अगर ये कंटिन्यूअस होते तो कोई कुछ इस तरह से होते, लाइक ज़ीरो टू टेन, और इसे फिर हम एक्सक्लूसिव टाइप कहते हैं, like ten to twenty, then twenty to thirty and so on, इस तरह से आगे हम करते जाएँगे। तो zero to ten, ten to twenty में देखो बेटा फर्स्ट क्लास इंटरवल की अपर लिमिट टेन है और सेकंड क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट भी टेन है, यानी कि फर्स्ट क्लास की अपर लिमिट और सेकंड क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट सेम है, तो यानी कि इसे हम कंटिन्यूअस टाइप क्लास इंटरवल कहेंगे। और अनदर नेम होता है इसका exclusive type. Okay, exclusive type इसलिए बोलते हैं कि मान लो अगर टेन आएगा तो टेन इसमें एक्सक्लूड नहीं, इसमें एक्सक्लूड होगा और नेक्स्ट वाले में इंक्लूड होगा, तो इसलिए हम एक्सक्लूसिव टाइप बोलते हैं। और इंक्लूसिव इसको इसलिए बोलते हैं कि टेन अगर आएगा तो टेन हम इसी फ्रीक्वेंसी के बीच में लेंगे, तो इसलिए इसे इंक्लूसिव टाइप बोला जाता है, जैसे one to ten, eleven to nineteen को। ओके फाइन। तो अब इसको कन्वर्ट कैसे करें इंक्लूसिव क्लास इंटरवल को किसमें, एक्सक्लूसिव टाइप में। तो बेटा इंक्लूड एक क्वेश्चन है हमारे पास, convert the following inclusive series into exclusive series. बेटा इंक्लूसिव सीरीज से एक्सक्लूसिव सीरीज में कन्वर्ट करना इंपॉर्टेंट है जब हम मीडियन या मोड फाइंड कर रहे हों। अगर हम मीन फाइंड कर रहे हैं तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे हम करें ना करें कन्वर्ट। ओके, मीन के केस में फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन मीडियन और मोड में नेसेसरी है इसको कन्वर्ट करना। अब कन्वर्ट कैसे करते हैं ये ध्यान से समझना, इंक्लूसिव को एक्सक्लूसिव में। तो एक कॉलम और बन जाएगा इसमें। फ्रीक्वेंसी बेटा एफ और फ्रीक्वेंसी सेम रहेगी, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा। मार्क्स इधर हम दोबारा से मार्क्स लिख देंगे, या क्लास इंटरवल लिख लो या मार्क्स लिख लो, या जो भी हेडिंग इधर हो।
अब बेटा इसको कंटिन्यूअस कैसे बनाएं, इसके लिए ध्यान से समझना। इसके लिए पहले आप देखो कि फर्स्ट क्लास इंटरवल क्या है, 10 टू 19, और सेकंड क्लास इंटरवल क्या है, 20 टू 29। फर्स्ट क्लास इंटरवल की अपर लिमिट, अपर लिमिट 19 है और सेकंड क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट क्या है, वो 20 है। और इन दोनों के बीच में कितने का डिफरेंस है, 20 माइनस 19, 20 माइनस 19 1 हो गया ना बेटा, यस सर। अब 1 को आप 2 से डिवाइड कर दो, जो भी डिफरेंस होगा फर्स्ट क्लास की अपर लिमिट और सेकंड क्लास की लोअर लिमिट में, उसको 2 से डिवाइड करना है। तो 1 डिवाइडेड बाय 2 अगर हम करें बेटा, 1 upon two is always remember it is 0.5। यह अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, हर क्लास इंटरवल में हम लोअर लिमिट में 0.5 माइनस करेंगे, लाइक 10 में से 0.5 माइनस करो तो आपको मिलेगा बेटा 9.5। ओके, लोअर लिमिट में 0.5 माइनस और अपर लिमिट में 0.5 प्लस करना है। देखो ये अब जब हम 10 में से 0.5 माइनस करते हैं तो 9.5 आता है, और 19 में अगर 0.5 ऐड करते हैं तो ये 19.5 बनेगा। सिमिलरली अब 20 में 0.5 माइनस करो, यू विल गेट 19.5 मिलेगा आपको। और बेटा 29 में अगर हम 0.5 ऐड करते हैं तो हमें मिलता है 29.5। अब 30 में से अगर 0.5 माइनस करेंगे तो 29.5 हो जाएगा, और 39 में 0.5 ऐड करेंगे तो इट विल बिकम 39.5। तो इस तरह से बेटा ये कंटिन्यूअस सीरीज बन गई। और आगे के हम पैटर्न की जो ऑब्जर्व करते हुए इसको कर सकते हैं। ये हो जाएगा 39.5 टू 49.5। ओके, चाहे आप point five minus point five plus करके करो, चाहे आप पैटर्न को ऑब्जर्व करके करो, जैसे आपको सही लगे। तो 49.5 टू 59.5 और फिर 60 लास्ट, सॉरी बेटा इधर आएगा 59.5 टू 69.5। तो इस तरह से बेटा हमने इंक्लूसिव सीरीज को एक्सक्लूसिव में कन्वर्ट कर लिया, यानी कि नॉन कंटिन्यूअस से कंटिन्यूअस बना लिया। देखो बेटा अब इसकी upper limit first class interval की 19.5 है, सेकंड क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट 19.5 है, दोनों सेम हो गई। तो इस तरह से हम कन्वर्ट कर लेंगे। मीन के केस में बेटा इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे आप ये वाली क्लास इंटरवल लो चाहे ये लो, ओके, बिकॉज इसमें हम लोअर लिमिट मीन में जनरली नहीं लेते, ठीक है। और लेकिन मोड और मीडियन में हम लोअर लिमिट लेते हैं, यहाँ पर उसके फॉर्मूले में एल आता है, L for lower limit, median के फॉर्मूले में भी, मोड के फॉर्मूले में, तो इसलिए वहाँ पर ये इंपॉर्टेंट होता है। फाइन, तो।